ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। क्या है आज की खबर? आप देखना शुरू कर चुके हैं News18 आपके पुनीत के साथ। तो एक बार फिर से खबर आई है मिडिल ईस्ट से, वही मिडिल ईस्ट जहां बीते करीब एक साल से तोपें गरज रही हैं, मिसाइलें चल रही हैं, बंदूकें चल रही हैं और लगातार अटैक किए जा रहे हैं। लेकिन अब तो यमन के हूथी विद्रोहियों ने जो किया वो बहुत हैरान करता है। रविवार के दिन हूथी विद्रोहियों ने एक Ballistic Missile से इजराइल पर हमला बोल दिया। यह मिसाइल इजराइल के Tel Aviv के पास गिरी है। हालांकि इस मिसाइली हमले में किसी की जान नहीं गई, लेकिन इस हमले के बाद जो हालात यहां पर पहले से नाजुक हैं उसने आग में घी डालने जैसे काम को अंजाम दिया है, ऐसा लगता है। हूथी नेता अब्दुल मलिक अल हूथी ने इसकी जिम्मेदारी भी ली है और बताया है कि ये एक बैलिस्टिक मिसाइली हमला था और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि हमारे इस हमले ने इजराइल के एडवांस air defense system को भी चकमा देने का काम किया है। हालांकि यह हमला ऐसे वक्त में किया गया है जब गाजा में बीते साल 7 अक्टूबर को शुरू हुई जंग का एक साल पूरा होने को आ रहा है और इससे स्थिति यहां और बिगड़ सकती है। इधर इजराइल के प्रधानमंत्री benjamin netanyahu की तरफ से इस हमले के बाद गुस्सा साफ नजर आया और उनकी तरफ से ये साफ कहा गया कि इस हमले की भारी कीमत हूती विद्रोहियों को चुकानी पड़ेगी। इजरायली पीएम ने यह भी कहा है कि इस मिसाइली अटैक से ज़्यादा नुकसान हालांकि नहीं हुआ है। वैसे आपको बता दें कि कुछ नागरिक जो हमले के अलर्ट के पहले बजे सायरन से चौकन्ने हो गए थे और छिपने की जगह की तरफ जा ही रहे थे, उन्हें ज़रूर चोटें आई हैं। लेकिन इस हमले को कमतर आंकना भी गलत होगा, क्योंकि हाल के दिनों में हूती विद्रोही की विद्रोहियों की ताकत में एक बड़ा इजाफा ही इसे माना जाएगा, क्योंकि हूती लगातार गाजा में जो संघर्ष चल रहा है उसमें iran की मदद के दम पर शामिल हो चुके हैं और लगातार यहां से भी हमले कर ही रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि इस हमले के बाद आखिर यमन के विद्रोही गुट हूथियों के पास इतनी लंबी दूरी तक हमला करने वाली मिसाइल की टेक्नोलॉजी कैसे पहुंच गई और वो भी इस ताकत को हासिल करने में कामयाब कैसे हो गए। हालांकि एक बात ये भी सच बताई जाती है कि Ballistic Missile को पा लेने के कारण हथियारों की तस्करी के पीछे छिपा हुआ है। माना यह जाता है कि ईरानी समर्थन के चलते ही हूथी विद्रोही न केवल Ballistic Missile को हासिल कर पाए, बल्कि उसे लॉन्च करने के साथ ही ऐतिहासिक हथियार जुटाने में भी वो कामयाब रहे हैं। वैसे हूथी विद्रोहियों की अगर बात की जाए तो इसे आधिकारिक तौर पर अंसार अल्लाह के नाम से जाना जाता है और 1990 के दशक में ज़मीनी स्तर के धार्मिक आंदोलन से ये उपजा था और फिर एक ताकतवर विद्रोही गुट में ये तब्दील हो गया। बताया ये भी जाता है कि मिसाइल वॉरहेड को जुटाने के लिए हूथियों ने अपने तीन प्राइमरी सोर्सेज पर सबसे ज़्यादा भरोसा किया है। इसमें यमन सरकार की मिसाइलें भी हैं।
सबसे बड़ी बात यह है कि उन्नीस सौ चौरानवे में यमन में जब गृह युद्ध चल रहा था, इस दौरान भी इन बैलिस्टिक मिसाइलों का खूब इस्तेमाल हुआ। और साल 2000 के आते आते जब हूथी विद्रोहियों की ताकत बढ़ने लगी तो उनके पास भी पुरानी लेकिन काम करने वाली मिसाइल प्रणाली पहुँच चुकी थी। इसके बाद तो हूथियों ने एक नहीं कई बार सरकारी हथियारों को लूटना भी शुरू कर दिया। और फिर 2015 आते आते इन्हीं हूथियों का यमन के तत्कालीन राष्ट्रपति के साथ गठबंधन भी हो गया था। वैसे जब से यमन में गृह युद्ध की शुरुआत हुई थी तब से ही हूथियों ने iran के समर्थन पर न केवल खूब भरोसा किया बल्कि वहां से उन्हें टेक्नोलॉजी, मिसाइल के पार्ट्स के साथ ही उसे असेंबल करना और तो और उन्हें लॉन्च करने की ट्रेनिंग सब कुछ मिल रहा था। यह बात अलग है कि iran कभी भी खुले तौर पर हूथियों का को अपना समर्थन होने का दावा नहीं करता था। लेकिन इससे अलग इस गंभीर हालात को देखते हुए अमेरिका और उसकी कोलिशन फोर्सेस ने कई बार यमन के रास्ते में iran की तरफ से हो रहे इस शिपमेंट को रोकने के दावे किए हैं। लेकिन इसके बावजूद भी हूथियों के पास मिसाइलें पहुंचना जारी रहीं और कई बार तो ये अलग-अलग हिस्सों में पहुंचाई जाती और iran की ही मदद से हूथियों के कंट्रोल वाले इलाके में असेंबल की जाती, ये बात कही गई। लेकिन इस मामले में बड़ा अपडेट ये भी आया है कि अब iran के राष्ट्रपति ने हूथियों को मिसाइल भेजने की बात से इनकार कर दिया है। iran के राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियान ने गाजा पर युद्ध के लिए इजराइल की निंदा की है और यमन के हूथियों को हाइपरसोनिक Ballistic Missile तकनीक भेजने से भी इनकार कर डाला। iran के राष्ट्रपति बनने के बाद अपने पहले संवाददाता सम्मेलन या प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पेजेश्कियन ने कहा है कि हूथियों ने जो मिसाइल लॉन्च की है वो iran के पास है ही नहीं। हालांकि जब उनसे ये सवाल किया गया था कि iran के पास भी तो हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइलें हैं और उनके कई वेरिएंट भी हैं, तो उन्होंने कहा कि iran के पास हैं तो सही, लेकिन उस प्रकार की मिसाइलें नहीं हैं जो हूथियों ने इस्तेमाल की है। हालांकि उन्होंने एक बड़ी बात यह भी कही कि हम एक दूसरे की मदद करते हैं, यानी कि हूथी भी, और इजराइल के ख़िलाफ़ हमारा एक जैसा नज़रिया है, क्योंकि इजराइल जो नरसंहार कर रहा है और महिलाओं, बच्चों, बुजुर्गों और युवाओं को मार रहा है, उसे पूरी दुनिया देख रही है, लेकिन इस नरसंहार को रोकने का काम कोई भी नहीं कर रहा है। वहीं इससे इतर अगर इजराइल के हालात की बात कर लें तो वहाँ पर जो सरकार मौजूद है उसके अंदर पीएम netanyahu और रक्षा मंत्री में ही ठन गई सी लगती है, ऐसी खबरें आ रही हैं। खबर के मुताबिक इजरायली पीएम benjamin netanyahu लेबनान पर हमला करने के पूरे पक्ष में नजर आ रहे हैं, करना चाहते हैं, जबकि वहां के रक्षा मंत्री योआव गैलेंट इस वक्त इसके पक्ष में बिल्कुल भी नहीं है। सूत्रों के मुताबिक रक्षा मंत्री गैलेंट चाहते हैं कि बंधकों को आज़ाद कराने के लिए एक और पहल की जानी चाहिए, जबकि netanyahu तुरंत हमला करने के मूड में हैं। इजरायली एजेंसियों की तरफ से तो ये खबर सामने आ रही है कि इसी बात से नाराज़ होकर netanyahu अपने रक्षा मंत्री को पद से हटा सकते हैं। खबर के मुताबिक रक्षा मंत्री का जिम्मा वहां के नेशनल यूनिटी पार्टी के चेयरमैन गिडोन सार को दिया जा सकता है। उधर खबर ये भी आई कि अब इजराइल की सेना जॉर्डन से लगी सीमा पर सशस्त्र समूहों और अनाधिकृत वाहनों की घुसपैठ को रोकने के लिए बॉर्डर पर एक खाई खोद रही है। यहाँ का स्थानीय अखबार बताता है कि वादी अरबा इलाके के उत्तरी और दक्षिणी हिस्सों में खाई खोदी जा रही है। वहीं गाज़ा में काम कर रही यूएन की एक सीनियर अधिकारी का बयान भी सामने आया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि गाज़ा में हालात काफ़ी बिगड़े हुए हैं। आलम यह है कि यहाँ के हालात बहुत ही निराशाजनक हैं। आपको बताएं कि यूएन की तरफ से गाज़ा में मानवीय मदद सुनिश्चित करने के लिए एक टीम रवाना की गई थी और इसकी सीनियर अधिकारी ये कह रही हैं कि गाज़ा के लोगों की बुनियादी ज़रूरतें भी पूरी नहीं की जा सक रही हैं, ऐसे हालात हैं। उन्होंने ये भी कहा कि गाज़ा काम करने के लिहाज से दुनिया की सबसे असुरक्षित जगहों में से एक है। ये वो, वो ये भी मानती हैं कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने इस इलाके में रहने वाले बेगुनाहों को निराश करने का काम किया है और वो जल्द ही इस पूरे मामले की रिपोर्ट यूएन में सौंपने वाली हैं। अब देखना होगा कि इसके आगे क्या कुछ होता है, यूएन क्या इस मामले में टिप्पणी करता है। वैसे यूएन की तरफ से इसके पहले भी इस बात की टिप्पणी की जा चुकी है कि यहाँ पर युद्ध तत्काल रूप से रोका जाना चाहिए। वैसे आपको क्या लगता है, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स के माध्यम से हम तक पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।